Parineeti Chopra इन दिनों टॉक ऑफ the town है। वजह है उनकी शादी। 24 सितंबर को Raghav Chadha की दुल्हनिया बनी परिणीति फिलहाल अपने ससुराल दिल्ली में है और इस वक्त उनके घर में ग्रैंड वेडिंग रिसेप्शन की तैयारी चल रही है। लेकिन अब मीडिया रिपोर्ट्स की माने तो कपल ने दिल्ली और चंडीगढ़ में होने वाले रिसेप्शन को फिलहाल कैंसिल कर दिया है और सिर्फ एक ही बड़ा रिसेप्शन होस्ट करने की प्लान किया है, जो और कहीं नहीं बल्कि मुंबई में होगा। शादी की तैयारियों के बीच एक कार्ड सोशल मीडिया पर वायरल हुआ था, जिसके मुताबिक परिणीति और राघव 30 सितंबर को चंडीगढ़ के होटल ताज में ग्रैंड रिसेप्शन करने जा रहे थे। इसके अलावा एक रिसेप्शन दिल्ली में भी होने की खबर थी, जिसमें तमाम पॉलिटिशियंस और वीआईपी गेस्ट को इनवाइट किया जाना था। लेकिन अब खबर है कि कपल ने दोनों ही रिसेप्शन को कैंसिल करते हुए सिर्फ मुंबई में एक ही वेडिंग पार्टी होस्ट करने का मन बनाया है, वो भी 4 अक्टूबर को, जिसमें बॉलीवुड और पॉलिटिक्स दोनों से जुड़ी हस्तियां नजर आने वाली हैं। कहा यह भी जा रहा है कि शादी में नहीं पहुंची प्रियंका चोपड़ा इस रिसेप्शन में जरूर शामिल हो सकती हैं। ये ग्रैंड रिसेप्शन होगा जिसमें काफी वीवीआईपी लोग पहुंचेंगे। हालांकि ये खबर कितनी सच है ये तो फिलहाल आने वाला समय ही पता चल सकता है, क्योंकि दोनों के परिवार की तरफ से इसे लेकर कुछ भी नहीं कहा गया है। वहीं इन खबरों के बीच Raghav Chadha ने इंस्टाग्राम पर एक खूबसूरत thank you note share किया है अपने फैंस के लिए। उन्होंने अपने चाहने वालों जिन्होंने शादी के वक्त उन्हें विश किया, उन खूबसूरत शुभकामनाओं के लिए परिणीति और राघव ने आभार जताया है। 24 सितंबर को शादी के बंधन में बंधने के बाद 25 सितंबर की शाम परिणीति दिल्ली में अपने ससुराल पहुंची थी, जहां चड्ढा निवास में परिणीति का ढोल नगाड़ों से स्वागत हुआ। इसकी वीडियो भी सोशल मीडिया पर खूब वायरल हो रही थी। For more Bollywood news, please subscribe to our channel Bollywood Hiccups.